नमस्कार, कक्षा दस, अध्याय चौदह, सांख्यिकी। प्रश्नावली चौदह पॉइंट तीन, प्रश्न दो हम करने जा रहे हैं। यदि नीचे दिए हुए बंटन का माध्यक 28.5 हो तो x और y के मान ज्ञात कीजिए। हमें वर्ग अंतराल दिया है, बारंबारता दी है और हमें साथ में ही ये दिखाया गया है कि बारंबारता में एक स्थान पर x और एक स्थान पर y है। बारंबारता का कुल योग है 60। हमें x और y का मान ज्ञात करना है। आइए देखते हैं। ये हमारी सारणी है। सबसे पहले हम इसमें संचयी बारंबारता बनाएंगे। देखिए, सबसे पहले है शून्य प्लस पाँच पाँच, क्योंकि ऊपर वाले खाने में पाँच है इसीलिए संचयी बारंबारता के भी सबसे ऊपर वाले खाने में पाँच आएगा। इसके बाद ध्यान से देखिए बच्चों, पाँच में x plus करना है, इसी प्रकार से संचयी बारंबारता बनती है। तो पाँच में x plus करने पर प्राप्त होगा पाँच प्लस x। पाँच प्लस x में बीस प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा बीस प्लस पाँच पच्चीस प्लस x। X जो है वह पच्चीस में प्लस नहीं हो सकता। इसके बाद पच्चीस प्लस x में जब हम पंद्रह प्लस करेंगे तो हमें प्राप्त होगा पच्चीस प्लस पंद्रह चालीस प्लस x। बिना x वाली रकमें आपस में प्लस हो जाएंगी। अब चालीस प्लस x में जब y plus होगा तो हमें प्राप्त होगा चालीस plus x plus y। Y ना तो चालीस में प्लस हो सकता है ना x में, इसलिए अब हमें प्राप्त हुआ है चालीस प्लस x plus y। और चालीस प्लस x plus y में जब पांच प्लस करेंगे तो हमें प्राप्त होगा चालीस प्लस पांच पैंतालीस प्लस x plus y। अब हम निकालते हैं n बटा दो, क्योंकि हमें माध्यक वर्ग निकालना है। कुल n है साठ, साठ को दो से भाग करने पर हमें प्राप्त होगा तीस। तो देखिए बच्चों, तीस संचयी बारंबारता खाने में देखिए, पहले खाने में है केवल पांच, दूसरे खाने में है पांच प्लस एक्स, हमें चाहिए तीस, तीसरे खाने में है पच्चीस प्लस एक्स और चौथे में है चालीस प्लस एक्स। इसका मतलब क्या है, हमारा जो माध्यक वर्ग होगा वो पच्चीस प्लस एक्स होगा, क्योंकि जो तीस है वो पच्चीस प्लस एक्स वाले खाने में आएगा, चालीस प्लस एक्स वाला तो तीस से बड़ा हो जाएगा, इसलिए माध्यक वर्ग होगा बीस से तीस वाला। इसे हम अपना माध्यक वर्ग मानेंगे।
अब L होता है माध्यक वर्ग की निचली सीमा, जो कि है 20। CF होता है माध्यक वर्ग से पहले वाले वर्ग की संचयी बारंबारता, जो है पांच प्लस एक्स। F होता है माध्यक वर्ग की बारंबारता, जो कि है 20, और H होता है किसी भी वर्ग में ऊपर वाली सीमा में से नीचे वाली सीमा को माइनस कर देंगे, तो माध्यक वर्ग है 30 और 20 वाला, यानी 20 से 30 वाला, तो 30 माइनस बीस जब हम करेंगे तो हमें प्राप्त होगा 10, यानी h आ गया है 10। अब हम माध्यक का सूत्र, माध्यक बराबर L plus N बटा दो माइनस सी एफ बटा F गुना H, इस सूत्र में हम ये सारी वैल्यूज भरेंगे। देखिए हमें दिया गया है कि यदि माध्यक 28.5 हो तो माध्यक की जगह हमने लिखा है 28.5 बराबर L की जगह लिखा है 20 प्लस N बटा दो आया था 30 माइनस सी एफ है 5 प्लस एक्स, तो 5 प्लस एक्स को हमने ब्रैकेट में रखा है क्योंकि इससे पहले माइनस का निशान है, बटा F है 20 तो F की जगह लिखा है 20 गुना H है 10, इसलिए H की जगह लिखा है 10। अगले स्टेप में देखिए बच्चों, 20 राइट साइड पर प्लस हो रहा था, इसलिए हम इसे अब लेफ्ट साइड पर ले गए, तो यह 28.5 में से माइनस हो जाएगा, बराबर 30। आप देख रहे हैं ऊपर वाले स्टेप में 5 प्लस एक्स से पहले माइनस का निशान था, इसलिए इन दोनों के निशान बदल जाएंगे, तो अब ये हो जाएगा माइनस पांच माइनस एक्स, नीचे है बटा बीस गुना दस। अगले स्टेप में देखिए जीरो से जीरो कट जाएगी। इसके बाद बच्चों देखिए 28.5 में से 20 निकाल दो तो हमें मिला 8.5। 28 में से 20 गए 8, आगे है पॉइंट पांच, तो 28.5 में से 20 माइनस करने पर हमें मिला 8.5 बराबर। ऊपर अंश में देखिए 30 में से 5 माइनस कर दिए 25, आगे है माइनस एक्स, तो ऊपर हमारे पास अंश में आ गया 25 माइनस एक्स, नीचे है बटा दो। अगले स्टेप में ये दो 25 माइनस एक्स के साथ गुना हो रहा है, उधर जाकर 8.5 से गुना हो जाएगा, सॉरी दो पच्चीस माइनस एक्स से भाग हो रहा है, उधर 8.5 से जाकर गुना हो जाएगा, तो 8.5 गुना दो होता है सत्रह, सतारह बराबर 25 माइनस एक्स।
अगले स्टेप में बच्चों x माइनस का था, ये बराबर से लेफ़्ट साइड पे आके प्लस का हो गया। सतारह प्लस का था, ये बराबर के राइट साइड पर आकर माइनस का हो गया। X आ गया 25 माइनस सतारह और 25 माइनस सतारह होता है 8। इसका मतलब x का मान आ गया है 8। अब बच्चों आप ध्यान से देखिए, संचयी बारंबारता वाला खाना देखिए इस सारणी में, इस टेबल में सबसे नीचे है 45 प्लस एक्स प्लस वाई। हमें पता है ये कुल बारंबारता के योग के बराबर होता है। तो देखिए संचयी बारंबारता का योग है 60, तो 45 प्लस एक्स प्लस वाई बराबर होगा 60। इसमें से अभी हमने निकाला है x बराबर 8, तो हम x की जगह लिख देंगे 8। तो हमारे पास बन गया 45 प्लस आठ प्लस वाई बराबर 60। अब 45 प्लस आठ होता है तिरपन, तो हमें प्राप्त हुआ तिरपन प्लस वाई बराबर 60। अगले स्टेप में तिरपन वाई के साथ प्लस हो रहा है, उधर जाएगा तो 60 में से माइनस हो जाएगा, तो y आ गया 60 माइनस तिरपन, तो 60 में से तिरपन घटाने पर हमें y का मान ज्ञात हुआ 7। तो इस प्रकार इस प्रश्न में हमें माध्यक पहले से दिया हुआ था, हमें x और y का मान ज्ञात करना था। तो देखिए हमने x और y का मान ज्ञात कर दिया है, x बराबर आठ और y बराबर सात। यही इस प्रश्न का उत्तर है। आशा करता हूं आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।